हेलो बच्चों, तो क्या हाल चाल। मैं आशा करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी क्लास नाइन्थ की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी, है ना। तो बच्चों ये वीडियो आप लोगों के लिए, क्लास नाइन्थ वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो बच्चों आप लोग को इस वीडियो में आप लोग को 40 क्वेश्चन को बताया जाएगा Math का, ठीक है, बहुत ही इजी तरीके से बताया जाएगा। और ये जो क्वेश्चन है बच्चों बहुत ही जुगाड़ के साथ, बहुत मुश्किल से जुगाड़ किए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है बच्चों आप लोग का, ये 2020 का क्वेश्चन है, ठीक है। Jac board, झारखंड बोर्ड का 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत ही मुश्किल से जुगाड़ हुआ है ये क्वेश्चन, थोड़ा सा आप लोग को नहीं दिखेगा क्लियर, ठीक है, तो आप थोड़ा क्वालिटी को बढ़ा के दे ही देखेंगे इसको, ठीक है। और आप लोग को प्रीवियस जो क्वेश्चन होता है ना देखना चाहिए, ठीक है। आप लोग एग्जाम के लिए बहुत अच्छा हेल्प हो जाता है, ठीक है, कि आप लोग एग्जाम किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस तरीके का सवाल आता है, ठीक है। तो आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर देखना। 2020 का क्वेश्चन अभी हम बता दे रहे हैं, 2022 का क्वेश्चन आप लोग को चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। सर 2021 का देखो बाबू, 2021 का एग्जाम हुआ ही नहीं था, ठीक है, 2021 में एग्जाम हुआ ही नहीं था, तो आप लोग को हम दे नहीं पाएंगे। तो 2020 का क्वेश्चन देख लेना और 2022 का क्वेश्चन देख के जाना, ठीक है। और सारा मॉडल पेपर को हमने करा दिया है बच्चों, ठीक है, 2019 से लेके 2019 से लेके 2023 तक, ठीक है, 2022 तक हमने पहले कराया था, 23 वाला जो अबर आया तो उसको भी हम करा दिए हैं, ठीक है। तो 2023 तक सारा मॉडल पेपर आप लोग को मिल जाएगा बच्चों, ठीक है, चैनल पे, तो जाकर मॉडल पेपर भी रिवीजन करके ही जाना एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। सबसे पहला क्वेश्चन कि 2020 में क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। चैनल पर अगर नए होंगे बच्चों तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी जरूर प्रेस कर लें, ठीक है, और अपना एग्जाम की तैयारी को लगे रहें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या लिखा था, क्या क्वेश्चन था, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है, ठीक है। तो चार यहाँ विकल्प दिया है, चार ऑप्शन दिया हुआ है। क्या लिखा हुआ है, अंडर रूट थ्री, पाई, चार बटा जीरो, जीरो बटा चार, ठीक है। तो इसमें आपको परिमेय संख्या बताना है बच्चों, रेशनल नंबर। तो जो परिमेय संख्या होता है वो आपका फोर नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो बटा फोर, ठीक है। चूंकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि जीरो एक परिमेय संख्या है, क्या है, जीरो एक परिमेय संख्या है, तो जीरो बटा फोर भी आपका परिमेय संख्या होगा, क्योंकि जीरो के नीचे हम जीरो के नीचे हम वन टू थ्री फोर कुछ भी लिख सकते हैं, चूंकि कोई भी संख्या को हम जीरो से डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। बोलेंगे सर ये अंडर रूट थ्री होगा कि नहीं, नहीं होगा बाबू, ठीक है। आप लोग जान लेना जिसका, जिसका मान अंडर रूट में हो, ठीक है, और उसका एक्चुअल वैल्यू नहीं निकला हो, निकलता हो, तो वो हमारा अपरिमेय संख्या होगा, ठीक है। और पाई तो ऑलरेडी याद रखना हमेशा के लिए कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। और बोलेंगे सर ये चार बटा जीरो तो हो सकता था ना, नहीं बाबू, चार बटा जीरो भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम लोग को पता है परिमेय संख्या का परिभाषा। परिमेय संख्या का परिभाषा किसको बोलते, क्या होता है कि जिसको हम लोग p बटा q के रूप में लिखते हैं उसको हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं। और जहाँ पे q is not equal to zero, मतलब q का मान, नीचे का मान जीरो नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे तो नीचे जीरो दे दिया है, ठीक है, तो ये भी कट गया, ठीक है। तो इसका मतलब राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। चलिए दूसरा नंबर सवाल देखते हैं हम लोग।
ठीक है, निम्न में कौन परिमेय संख्या एक और दो के बीच है? ठीक है, तो एक और दो के बीच कौन परिमेय संख्या है? तो इसका बहुत ही आसान है बच्चों, ठीक है, आसान तरीके से आपको बता देता हूँ, दोनों को जोड़ देना और दो से डिवाइड कर देना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो एक और दो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और नीचे दो से डिवाइड कर देना, तो तीन बटा दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग तीसरे नंबर सवाल में। क्या लिखा हुआ है, जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है, और ऊपर में रेकरिंग दिया हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ है कि zero point six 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 बार बार आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब यही हुआ, ऊपर देने का मतलब क्या हुआ, ये ऊपर जो दिया हुआ है उसका मतलब यही हुआ कि zero point six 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 बार बार आ रहा है। ठीक है, अब यहाँ देखो कि कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो पहला नंबर को अगर हम सॉल्व करते हैं दो बटा तीन, दो बटा तीन को, तो डिवाइड करते हैं तीन को दो से। ठीक है, तो तीन को दो से करेंगे तो क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, तो जीरो लगा देंगे बीस हो जाएगा। ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा, तीन छः अठारह, फिर दो बचेगा हमारे पास यहाँ पे, फिर फिर तीन छः अठारह, फिर तीन छः अठारह, इस तरीके से जाते रहेगा। मतलब कि ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन टू तो होगा नहीं, सिंपल सी बात है। छः बट इस तीसरा नहीं होगा, कैसे नहीं होगा, क्योंकि आप देख लीजिए छः को दस से डिवाइड करके, ठीक है, छः को दस से डिवाइड करके आप देख लो, दस छः, तो आप यहाँ पे देखेंगे जीरो लगा देंगे, पॉइंट लगा देंगे, छः साठ हो जाएगा, दस छः साठ हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, जीरो पॉइंट ओनली सिक्स आएगा। और हमको लाना क्या था, zero point six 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 six, है ना, तो ऑप्शन नंबर वन ही इसका राइट होगा। क्लियर है? ठीक है, आप लोग देख लेंगे एक बार। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग तीसरा नंबर सवाल में, चौथा नंबर में क्या लिखा हुआ है, बत्तीस दो बटा पाँच के बराबर है। देखो सारा क्वेश्चन बच्चों आप लोग को मॉडल पेपर में ही करवा दिया था, ठीक है, तो ज़रूर को देखना हो सबको। ठीक है, दो हज़ार उन्नीस से तेईस तक का मॉडल पेपर आप लोग कंप्लीट कर लेना। ठीक है, प्लेलिस्ट बना दिया गया, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। हाँ, तो बत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, बत्तीस लिखा हुआ है और दो बटा पाँच लिखा हुआ है। ठीक है, और ये किसके बराबर है ये पूछ रहा है, तो बत्तीस को हम लोग लिख सकते हैं दो का पावर पाँच, दो का पावर पाँच लिख सकते हैं। क्योंकि आप देखो बत्तीस को अगर आप तोड़ कर देखोगे तो हो जाएगा सोलह दूनी बत्तीस, आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ और दो दूनी चार। ठीक है, तो देखो दो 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 तीन चार पाँच, मतलब दो का पावर हम पाँच इसको लिख सकते हैं, बिल्कुल। और यहाँ पे आपका मल्टीपल में क्या हो जाएगा बच्चों, दो बटा पाँच हो जाएगा, बिल्कुल। हाँ, अब यहाँ पे दो लिखा हुआ है पाँच, और यहाँ पे पाँच लिखा हुआ है और दो बटा पाँच लिखा हुआ है, तो इसका मतलब कि पाँच गुना दो बटा पाँच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल होता है, याद रखना। ठीक है, अब पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास बचेगा दो का पावर दो, और दो का पावर दो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। ठीक है, तो अब देख लो कौन सा ऑप्शन है इसमें। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हाँ, चलिए इसका ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, चार। चलिए पाँचवा नंबर सवाल देखो बच्चों क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में कौन बहुपद है। ठीक है, तो बहुपद पूछ रहा है, तो बहुपद का एक ट्रिक है, उसको याद रखना कि जितना भी चर है, चर का पावर में जो है पूर्ण संख्या होना चाहिए। जितना भी चर है, चर के पावर में जो है पूर्ण संख्या होना चाहिए। क्या होना चाहिए, पूर्ण संख्या। तो चर क्या होता है और पूर्ण संख्या क्या होता है, तो चर जैसे कि X Y Z A B C D जितना आता है वो चर हो गया। ठीक है, और चर क्लियर हो गया। पूर्ण संख्या क्या होता है, पूर्ण संख्या जो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो एक दो तीन, चार, पाँच, डॉट डॉट डॉट, ये सब तो आप लोग को याद भी होगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे चर है, देखो यहाँ पे पहला ऑप्शन लेके चलते हैं तो चर है, और चर के पावर में जो है बच्चों आप लोग का यहाँ पे वो अंडर रूट में डाल दिया चर को, अंडर रूट में, और अंडर रूट को जब हटाएंगे तो हमारे पास वन बटा टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर वन कट जाएगा, क्योंकि हमारा पास आना चाहिए चर के ऊपर में पूर्ण संख्या, जीरो आना चाहिए, वन आना चाहिए, टू आना चाहिए, लेकिन आ रहा है क्या वन बटा दो, तो ये कट गया। दूसरा सवाल देखते हैं, दूसरा में क्या है, यहाँ पे एक चर है और चर के ऊपर में पूर्ण संख्या है दो है, ठीक है। दूसरा चर में भी देख लेते हैं, दूसरा चर में आ गया आपका अंडर रूट एक्स। तो आप लोग याद रखना कि कोई भी चर के अगर अंडर रूट में है तो वो कट जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप इसको अगर तोड़ोगे अंडर रूट को तो आ जाएगा वन बटा टू आ जाएगा, जो कि कट जाएगा। तीसरा नंबर सवाल देखते हैं यहाँ पे कि एक चर नज़र आ रहा है सिर्फ इसमें, और एक चर के पावर में कुछ नहीं, इसका मतलब वन है, और वन क्या है, एक पूर्ण संख्या है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री राइट हो गया। बोलेंगे सर ये थ्री को क्यों नहीं देखे? बाबू हम सिर्फ चर का बात कर रहे हैं, ठीक है, चर का बात कर रहे हैं, चर के पावर को देखना है आपको, चर के पावर में देखना है, ठीक है। चलो चौथा नंबर, छठा नंबर सवाल देखते हैं हम लोग, क्या लिखा हुआ है, X cube plus one, X plus one से भाग दिया जाए तो शेषफल होगा। तो इसको हम लोग शेषफल प्रमेय विधि से बनाएंगे। क्या क्या दिया हुआ है एक बार देखते हैं हम लोग। हाँ, लिखा हुआ एक्स क्यू प्लस वन, ठीक है, और एक्स प्लस वन से भाग देना है, तो जिससे भाग देना है ना उसके बराबर में हम लोग क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, और एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे। तो एक्स का वैल्यू हमारे पास प्राप्त हो जाएगा, ये वन प्लस में इधर आके माइनस में, तो एक्स का वैल्यू हमारे पास प्राप्त हो गया। अब इस पर पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। तो क्या है हमारे पास क्वेश्चन की एक्स क्यू प्लस वन, अब इस पर पुट करो माइनस वन, एक्स के जगह में माइनस वन डालेंगे तो माइनस वन का क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, प्लस वन, ठीक है। माइनस वन का जब क्यू करेंगे तो हमारे पास सिर्फ क्या आ जाएगा, माइनस वन ही आएगा, क्या आ जाएगा, माइनस वन, और यहाँ पे प्लस वन, माइनस वन और प्लस वन इज, इज अगर रहा तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि दोनों कट जाएगा, ठीक है, एक में से एक घटा दोगे तो जीरो ही ना बचेगा। हाँ, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, जीरो आ जाएगा। क्लियर है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों, ठीक है, प्रैक्टिस कर सकते हो। सेवन नंबर सवाल देखते हैं हम लोग, ठीक है। जो हमारा लगातार वीडियो देख रहा होगा उसको आज काफ़ी मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि बहुत ईजी सवाल था, ठीक है, 2020 में। हाँ, क्या लिखा हुआ है, एक्स माइनस फाइव का शून्यांक ज्ञात करना। तो शून्यांक बहुत ही आसान है, एक्स माइनस फाइव लिख दो और बराबर में शून्य लिख दो। शून्यांक ज्ञात जब भी करने बोला तो जो समीकरण दिया हुआ है उसके बराबर में जीरो कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे x का मान निकालना है तो ये माइनस में फाइव है तो इधर आके किस में हो जाएगा, प्लस में फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो x का मान कितना आ गया, पाँच आ गया, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो एट नंबर सवाल देखते हैं। देखिए बहुत ही आसान सवाल पूछा गया था, क्या लिखा, Y square minus five Y plus छः का गुणनखंड है, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से इसको देखना, ठीक है, कैसे बनेगा ध्यान से देखना।
आपको क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट को गुना कर देना है। तो क्या आ जाएगा हमारे पास, सिक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। और सिक्स वाई स्क्वायर को हम लोग को, सिक्स वाई स्क्वायर को ऐसा तोड़ना है कि जोड़ने घटाने पर इस बीच वाले के बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो सिक्स, एक मिनट, हाँ, सिक्स वाई स्क्वायर को हम लोग तोड़ेंगे। तो देखो तोड़ते हैं हम लोग सबसे पहले, तो तीन वाई और दो वाई से अगर हम तोड़ते हैं तो तीन दूनी छः वाई स्क्वायर हो जा रहा है, और जोड़ने पे देखो आ रहा है पाँच, तीन दो पाँच, बिल्कुल आ रहा है बच्चों, बिल्कुल आ रहा है, ठीक है। तो तीन और दो में हमारा टूट जा रहा है, ठीक है। अब देखो बनाना कैसे है, सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसको हम लोग लिख लेंगे, Y square minus five Y plus छः, है ना। अब देखो यहाँ पे लिखना क्या है, वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर लिख देना और इधर प्लस छः को प्लस छः लिख देना। अब बीच में कैसे लिखना है वो ध्यान देना। हमारे पास कितना लाना है, माइनस पाँच लाना है, कितना लाना है, माइनस पाँच। और हमारे पास कितना कितना संख्या था, तीन और दो वाई, है ना, तीन वाई और दो वाई, चूँकि यही दोनों तोड़े थे हम लोग। अब लिखना कैसे, यहाँ पे माइनस तीन वाई कर देंगे और माइनस दो वाई कर देंगे। देखो तो आ रहा है माइनस फाइव, माइनस तीन और माइनस दो अगर जोड़े तो माइनस फाइव आ रहा है ना, बिल्कुल आ रहा है माइनस फाइव, ठीक है। तो मतलब कि हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, हम लोग दो दो का पेयर बनाना है, इन दोनों का पेयर बना दो और इन दोनों का पेयर बना दो। तो इन दोनों का पेयर बनाएंगे और उसके बाद हम दोनों में कॉमन देखेंगे। तो कॉमन इसमें भी वाई नज़र आ रहा है, इसमें भी वाई नज़र आ रहा है, तो वाई को बाहर निकाल लो, अंदर क्या बचा, एक वाई बचा, ठीक है। और यहाँ पे वाई जब बाहर निकल गया तो क्या बचा अंदर में, तीन बचा ओनली, ठीक है। अब इन दोनों में देखो, इन दोनों में देखो कि दो बाहर में निकल रहा है, ठीक है, क्या निकल रहा है, दो, माइनस दो निकालो चूंकि माइनस है आपका, तो माइनस दो बाहर निकल गया तो अंदर क्या बचा, वाई, और माइनस दो बाहर निकल गया तो यहाँ पे माइनस थ्री हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये वाला और ये वाला हर हाल में बराबर आना चाहिए, अगर नहीं आया तो गलत हो जाएगा, ठीक है। ये वाला और ये वाला बराबर आना चाहिए। अब देखो यहाँ पे वाई माइनस टू एक जगह, ये वाला और ये वाला एक जगह, और दो जो दोनों मिल गया उसको एक जगह लिखेंगे हम लोग, वाई माइनस थ्री, ठीक है। अब देख लो कहाँ पे ऑप्शन बचो, ये वाई माइनस टू और वाई माइनस थ्री, तो ऑप्शन नंबर थ्री में है तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट मैं कर देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है आपको, फर्स्ट और लास्ट को गुना कर देना है। फर्स्ट लास्ट को गुना करने पे क्या आ जाएगा, सिक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा। सिक्स को वाई स्क्वायर से गुना करेंगे सिक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा। और सिक्स वाई स्क्वायर को ऐसा तोड़ेंगे कि जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए हमारा, तो माइनस फाइव आना चाहिए, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग तोड़ते हैं सिक्स वाई स्क्वायर को दो और तीन से तोड़ देते, तीन दूनी छः हो जा रहा है और तीन और दो को जोड़ने पे पाँच आ जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखेंगे बच्चों, फर्स्ट और लास्ट वाले को लिख देंगे, लिख देंगे। उसके बाद बीच वाले को ऐसा लिखना है कि हमको माइनस फाइव लाना है। तो माइनस फाइव लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, माइनस तीन और माइनस दो लिखेंगे। देखिए माइनस तीन वाई और माइनस दो वाई लिखे ना, हाँ। अब माइनस फाइव आ गया हमारे पास। अब दो दो का पेयर बनाएंगे, जो कॉमन निकलेगा कॉमन निकाल देंगे। तो दोनों का पेयर निकालेंगे, हमारे पास क्या निकलेगा, वाई निकलेगा, ठीक है। और वाई माइनस थ्री जो बच जाएगा, यहाँ पे टू निकलेगा तो वाई माइनस थ्री, और दो जो ये दोनों को एक जगह लिखना है और ये वाला जो अलग अलग कॉमन निकला था उसको एक जगह लिखना है, तो आपका आंसर प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। चलो प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। आप लोग को बुक में बहुत सारे ऐसे ऐसे क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है। हम्म, Y plus seven, y, x plus y बराबर सेवन है का हल है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, चारों को हम लोग एक एक करके पुट करेंगे और आंसर लाएंगे। तो क्या लिखा हुआ है, एक्स प्लस वाई बराबर सेवन लिखा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग x का मान जीरो रख के देखते हैं, जीरो, और y का मान भी कितना रखने बोल रहा है, जीरो, तो इज इक्वल टू सेवन। देखो दोनों साइड बराबर आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर वन कट गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन कट गया। चलिए दूसरा ऑप्शन को देखते हैं अब हम लोग। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, x को तीन रखने बोल रहा है और y को जीरो रखने बोल रहा है। तो x के जगह में तीन रख दो और y के जगह में जीरो रख दो, बराबर सेवन कर दो। तो तीन और जीरो को जोड़ेंगे तीन और बराबर सेवन आ रहा है, बराबर नॉट इक्वल नहीं आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर टू भी कट गया, ठीक है। चलो अब देखते हैं हम लोग इसका तीसरा, हाँ तीसरा नंबर देखो, x का मान जीरो रखने बोल रहा है और y का मान चार रखने बोल रहा है। तो x का मान जीरो रख दो और y का मान चार रख दो और बराबर सात कर दो, तो चार बराबर सात आ रहा है, नहीं आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर थ्री भी कट गया, ठीक है। चलो फोर वाला चेक कर लेते हैं हम लोग। इसी तरीके से बच्चों आप लोगों को बार बार चेक करना है, ठीक है। फोर नंबर देखो, फोर नंबर के क्या है, एक्स मान तीन रखने बोल रहा है और वाई का मान कितना रखने बोल रहा है, चार रखने बोल रहा है, चार ही ना बोल रहा है, बिल्कुल चार रख देंगे और बराबर सात, तो चार तीन कितना हो जाएगा, सात इज इक्वल टू सात, दोनों साइड इक्वल आ गया बच्चों, यानी ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हम लोग टेन नंबर सवाल क्या लिखा हुआ है, एक्स का मान जीरो दिया हुआ, वाई का मान जीरो दिया हुआ है, तो किस समीकरण का हल है, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके पुट करेंगे, आंसर लाएंगे। तो पहले पहले हम लोग समीकरण वन में हम लोग पुट करते हैं, मतलब कि पहला नंबर ऑप्शन में पुट करते हैं। पहला ऑप्शन क्या है, एक्स प्लस फोर वाई है ना, तो चलो एक्स प्लस बोल देते हैं, एक्स बराबर है ना, बराबर फोर वाई है। चलो पुट करते हैं हम लोग, तो एक्स का मान जीरो रखने बोल रहा है तो जीरो रख देंगे बराबर, वाई के जगह में कितना रखने बोल रहा है, वाई के जगह में भी जीरो रखने बोल रहा है, तो वाई के जगह में भी जीरो, तो जीरो और चार को जीरो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन ही इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। दोनों साइड इक्वल आ गया ना, बाकी आप चेक कर सकते हैं दूसरा तीसरा चौथा, ठीक है, आपका कहीं मैच नहीं करने वाला है। चलिए आते बढ़ते हैं हम लोग ग्यारह नंबर सवाल में, क्या लिखा हुआ है, दिया गया आलेख किस समीकरण का है, ठीक है। तो दिया गया आलेख किस समीकरण का है बच्चों, ठीक है। तो चलिए इसको बनाते हैं, हाँ क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे कैसे बनेगा, हमारे पास एक समीकरण, एक यहाँ पे दिया हुआ निर्देशांक और एक यहाँ पे निर्देशांक दिया हुआ। पहला निर्देशांक जो दिया हुआ बच्चों जीरो और दो दिया हुआ है, और दूसरा निर्देशांक जो दिया हुआ है दो और जीरो दिया हुआ है, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए बच्चों कि पहला हम लोग एक्स को लिखते हैं और बाद वाले को हम लोग वाई लिखते हैं। पहले वाले को एक्स और बाद वाले को हम लोग क्या लिखते हैं, वाई लिखते हैं, ठीक है। तो ये एक्स हो गया हमारे यहाँ पे ज़ीरो और वाई हो गया हमारे पास दो, और x का मान यहाँ पे दो है और y का मान यहाँ पे ज़ीरो है, ठीक है। चलो पुट करते हैं अब हम लोग एक एक करके। सबसे पहले पहला समीकरण, पहला में पुट करेंगे, तो हमारे पास देखते हैं सबसे पहला वाले में करके, तो क्या हमारे पास y बराबर x प्लस टू, ठीक है, यही है क्वेश्चन। तो सबसे पहले y के जगह में हम लोग को ज़ीरो रखना है तो ज़ीरो रख देंगे, और x के जगह में दो रखना है ना तो दो रख देंगे, प्लस दो। तो देखो दोनों साइड इक्वल आ रहा है क्या, दो दो चार हो जा रहा है, दोनों साइड इक्वल नहीं आ रहा, ऑप्शन नंबर वन कट गया, ठीक है। चलो अब दूसरा ऑप्शन को देखते हैं।
दूसरा ऑप्शन देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक वाई बराबर एक्स माइनस टू। चलो अब इसमें पुट करते हैं, सबसे पहला वाला में देखते हैं हम लोग, पहला निर्देशांक को, ठीक है, बिंदु ए, बिंदु ए नाम दे दो ना इसको, बिंदु ए बी। तो पहले बिंदु ए को चेक करते हैं, तो क्या है, वाई के जगह में हम लोग को जीरो रखने बोल रहा है, दो रखने बोल रहा है, ठीक है, तो दो रख देंगे यहाँ पे, और एक्स के जगह में कितना रखने बोल रहा है, जीरो, तो जीरो रख देंगे, माइनस दो हो जाएगा, तो दो बराबर जीरो में माइनस दो घटाएंगे तो माइनस दो ही रहेगा, ठीक है, यानी कि दोनों साइड इक्वल नहीं आया, यानी ऑप्शन नंबर टू भी कट गया, ठीक है। चलो अब इसका तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं। हाँ, तीसरा ऑप्शन क्या है हमारे पास, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास y बराबर माइनस एक्स प्लस टू, यही है ना। चलो पुट करते हैं अब इसको। तो सबसे पहले y के जगह में हम लोग क्या डालेंगे, दो डालेंगे तो दो लिख देंगे। X का मान कितना दिया हुआ है, जीरो, तो जीरो लिख देंगे, जीरो प्लस टू। अब देखो यहाँ पे दो हो गया और यहाँ पे जीरो माइनस में ख़त्म, यानी दो बच गया, यानी कि चलो पहला वाला मैच कर गया। चलो अब दूसरा को भी चेक कर लेते हैं, दूसरा वाला मैच करवाएंगे, ये वाला अब, ठीक है, पहला वाला मैच कर गया, अब दूसरा वाला करते हैं। दूसरा वाला देखो क्या है हमारे पास, एक्स का मान दो दिया हुआ है, ठीक है, और वाई का मान जीरो दिया हुआ है, तो वाई के जगह हम जीरो लिख दो और एक्स के जगह में दो दिया हुआ है तो एक्स के जगह में हम लोग दो लिख देंगे, प्लस दो, तो यहाँ पे जीरो हो गया और इधर प्लस दो और माइनस दो इज इक्वल टू खत्म हो जाएगा तो जीरो बचेगा। यानी कि ये जो बच्चों है ये दोनों निर्देशांक में बिंदु ए में और बिंदु बी में दोनों में मैच कर गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है। इसी तरीके से सवाल थोड़ा पलट सकता है बच्चों आप लोग का, हाँ सवाल थोड़ा पलट सकता है कि आपका अंक यहाँ पे दूसरा हो सकता है, तो आपको चेक करना है, ठीक है, एक एक करके ऑप्शन में चेक करना है आपको, ठीक है। पहला आपका x का मान होता है, बाद में y का मान होता है, याद रखना। तो पहले यहाँ पे x हो गया, y हो गया, x हो गया, y हो गया, ठीक है, और सब में पुट करके देखना, जो जिसमें दोनों दोनों निर्देशांक मैच करेगा वही आंसर होगा, एक निर्देशांक मैच करेगा तो आंसर नहीं होगा, ठीक है। चलो बारह नंबर सवाल देखो, बारह नंबर सवाल क्या है, निर्देशांक माइनस दो और चार का भुज है, ठीक है। जब भी भुज पूछा, क्या पूछा, भुज, तो आपको x का मान लिखना है, किसका मान, x का मान, ठीक है। तो इसमें x का मान क्या है, हमने सबसे पहले बताया, पहले x लिखते हैं बाद में y, तो x का मान हमारे पास माइनस दो है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका वन इसका राइट हो जाएगा, माइनस दो, ठीक है। इसका बच्चों भुज तो आप लोगों को समझ में आ गया। क्वेश्चन आ सकता है कि कोटि, इसका कोटि क्या है, तो कोटि हम लोग y का निर्देशांक को कहते हैं, ठीक है, y बिंदु को कहते हैं। तो यहाँ पे बता देना है आपको कोटि कौन सा है इसमें से, ठीक है, इसमें कोटि आपको कमेंट करके बताना है। चलिए तेरह नंबर सवाल देखते हैं हम लोग, जी का निर्देशांक पूछ रहा है, तो जी बिंदु आपको यहाँ नजर आ रहा है, ठीक है, और इसका निर्देशांक पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग x का मान देखते हैं, उसके बाद फिर y का मान देखते हैं। तो x के जगह में कितना है, देखो ये वाला लाइन गया है ना x, तो x के जगह में कितना है, दो पे कटा हुआ है तो दो हो गया। और y के जगह में देखो, y के जगह में ये वाला लाइन गया है y, और y के जगह में क्या है, माइनस दो, तो माइनस दो हो जाएगा, यानी कि इसका निर्देशांक जो हो जाएगा दो माइनस दो, ठीक है। कहाँ पे है बच्चों, देखिए ऑप्शन नंबर टू में है दो माइनस दो, तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर सवाल देखते हैं हम लोग, क्या लिखा हुआ है, माइनस दो और चार स्थित है कौन सा चतुर्थांश में, ठीक है। तो हमने पहले भी बता दिया था बच्चों, बहुत सारे मैथ जब पढ़ा रहे थे उसमें बहुत सारे बता दिए थे कि चतुर्थ चतुर्थांश किसको बोलते हैं। तो एक होता है बच्चों कार्तीय तल, ठीक है, इसको हम लोग पहला चतुर्थांश बोलते हैं, इसको दूसरा चतुर्थांश बोलते हैं, इसको तीसरा चतुर्थांश बोलते हैं और इसका चौथा चतुर्थांश बोलते हैं, ठीक है। इसको एक्स अक्ष, इसको वाई अक्ष, ठीक है। कुछ थोड़ा बहुत तो याद आ रहा होगा बिल्कुल। अब पहला चतुर्थांश जो होता है ना, एक्स का मान भी प्लस होता है और वाई का मान भी प्लस होता है। दूसरा जो चतुर्थांश होता है ना, वो एक्स का मान माइनस होता है और वाई का मान प्लस होता है। और तीसरा चतुर्थांश होता है दोनों माइनस में होता है, एक्स का मान भी माइनस में और वाई का मान भी माइनस में। चौथा चतुर्थांश होता है वो एक्स का मान प्लस में होता है और वाई का मान माइनस में होता है। इतना स्क्रीनशॉट ले लो, इसका सवाल आप लोग से बन जाएगा, ठीक है। पहला चतुर्थांश प्लस प्लस, दूसरा चतुर्थांश माइनस प्लस, तीसरा चतुर्थांश माइनस माइनस और चौथा चतुर्थांश प्लस माइनस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपका क्या है, माइनस में दो है और प्लस में चार है, मतलब कि माइनस प्लस है। तो माइनस प्लस आपका देख लीजिए कहाँ पे कौन चतुर्थांश में है, तो माइनस प्लस आपका दूसरा चतुर्थांश में आपको दिख रहा है, ठीक है। तो दूसरा चतुर्थांश इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। इतना स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों कि कौन प्लस होता है कौन माइनस होता है, ठीक है। और अपने कॉपी में उतार लेना, ठीक है, अगर यहाँ क्लियर विजिबल नहीं हो रहा है, मतलब समझ नहीं आएगा तो, ठीक है, कॉपी में उतार लेना। पहला चतुर्थांश क्या होता है, दूसरा चतुर्थांश में माइनस प्लस होता है, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे कुछ भी हो सकता है आपका, ठीक है। क्वेश्चन में हो सकता है माइनस दो और माइनस दो किस चतुर्थांश में, तो आप क्या करोगे, ठीक है, ये भी आपको कमेंट करके बताना है। माइनस दो माइनस दो बताइए कौन से चतुर्थांश में, इसमें इसमें इसमें, जिसमें माइनस में एक्स हो और वाई हो माइनस में, ठीक है, आपको कमेंट करके बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, पंद्रह नंबर में क्या लिखा हुआ है, एक दिए एक दिए हुए गए बिंदु से होकर कितनी रेखाएं खींची सकती। तो एक बिंदु है और बिंदु से कितनी रेखाएं खींची सकती, बहुत सारा, बहुत सारा रेखा खींची जा सकता है, अनंत। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, बीस का पूरक कोण क्या होगा, ठीक है। तो पूरक कोण का मतलब होता है ना बच्चों कि दो कोण को मिला के नब्बे डिग्री होना चाहिए, ठीक है, दो कोण को मिला के नब्बे डिग्री होना चाहिए। तो एक कोण का मान दिया हुआ है बीस, तो दूसरा कोण का मान कितना होगा, अगर एक का मान बीस दिया हुआ है तो दूसरा कोण का मान कितना होगा, सत्तर होगा। क्या होगा, सत्तर होगा, है ना, क्योंकि दोनों को मिला के कितना होना चाहिए, नब्बे होना चाहिए। तो एक का मान बीस दिया हुआ है तो दूसरा का मान सत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, सत्रह नंबर में, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, एक कोण की माप इसके संपूरक कोण के माप से दोगुनी है, इसकी माप क्या होगी, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिएगा आप लोग, ठीक है। हाँ चलो इसको बनाते हैं हम लोग। एक कोण की माप इसके संपूरक कोण की माप से दोगुनी है, ठीक है। तो संपूरक कोण किसको बोलते हैं, जिसका दो कोण को मिला करके एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो पहला संपूरक कोण को हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं हम लोग पहला संपूरक कोण, संपूरक कोण। तो पहला संपूरक कोण हम लोग क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, ठीक है। तो दूसरा संपूरक कोण क्या हो जाएगा इसका, है ना, सम, पहला कोण, अच्छा संपूरक मत लिखो यहाँ पे, है ना, पहला कोण लिखो सिर्फ, पहला कोण लिखो। पहला कोण कितना हो जाएगा हमारे पास, एक्स हो जाएगा। तो दूसरा कोण कितना हो जाएगा, इसका संपूरक हो जाएगा दूसरा कोण, दूसरा कोण क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस एक्स, क्योंकि हम लोग को पता है कि दोनों को मिला के कितना होना चाहिए, 180। तो पहला कोण अगर एक्स तो दूसरा कोण कितना हो जाएगा, दूसरा कोण हो जाएगा हमारे पास एक सौ अस्सी माइनस एक्स। क्लियर है। चलो अब देखो यहाँ पे बोल रहा है कि जो इसके कोण के संपूरक कोण के माप से दोगुनी है, ठीक है, मतलब ये दोगुना है। प्रश्नानुसार अगर देखें तो x बराबर अगर हम कर दें तो 180 माइनस एक्स, ये इससे क्या है, दोगुना है, तो दो गुना इधर से कर देंगे हम। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, x और दो को 180 से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, 360, और दो को x से गुना करेंगे तो दो एक्स, ठीक है। अब ये दो एक्स जो माइनस में इधर आके किस में हो जाएगा, प्लस में, तो x माइन इधर प्लस में आ जाएगा तो प्लस में दो एक्स हो जाएगा बराबर 360, ठीक है। अब x और दो एक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, तीन एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन एक्स बराबर 360। अब इसको हम लोग काटते हैं तो 360 में से 3 को डिवाइड कर देंगे तो बारह तिया छत्तीस यानी कि 120 डिग्री इसका मान आ जाएगा, ठीक है। तो देख लो कहाँ पे ऑप्शन इसका 120 डिग्री, स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ अब देखो इसका ऑप्शन नंबर 3 इसका राइट हो जाएगा 120 डिग्री। क्लियर है। चलो आगे देखते हैं हम लोग क्या है 18 नंबर, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना होता है। तो समबाहु त्रिभुज का मतलब ही क्या होता है कि जिसकी सभी भुजाएं बराबर हो, जिस त्रिभुज की सभी भुजाएं बराबर है, यानी कि ये भी भुजा, ये भी भुजा, ये भी भुजा, जिसकी सभी भुजा बराबर हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, समबाहु त्रिभुज। और समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण जो होता है ना 60 डिग्री होता है, याद रखना, ठीक है। कितना, 60 डिग्री, सभी डिग्री, सभी कोण कितना डिग्री का होता है, 60 डिग्री का, है ना, 60 60 60 यानी कि 180 डिग्री। और आपको पता है कि त्रिभुज का तीनों कोण का मान कितना होता है, 180 डिग्री। क्लियर है, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना डिग्री का, 60 डिग्री का। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, 19 नंबर सवाल। 19 नंबर क्या कह रहा है हमारा, यदि एक त्रिभुज एक कोण शेष दो कोणों के योग के बराबर हो तो वह त्रिभुज है, ठीक है। थोड़ा सा देखिए विजिबल आपको नहीं होगा क्योंकि बहुत पुराना पेपर है ये, ठीक है, 2020 का पेपर है ये, ठीक है। तो मैं जो पढ़ूंगा उसको सिर्फ आपको ध्यान से सुन, सुनना है, ठीक है। यदि एक त्रिभुज एक का को एक कोण दोनों शेष दो कोणों के योग के बराबर है, मतलब कि एक त्रिभुज मान लो और इसका एक कोण मतलब कि ये वाला कोण दो कोणों का योग के बराबर है, बिल्कुल ये वाला और ये वाला को दोनों मिला के अगर इस कोण के बराबर है तो इसको हम लोग कौन सा कोण कहेंगे, समकोण त्रिभुज, बिल्कुल समकोण त्रिभुज कहेंगे, क्योंकि ये अगर 90 डिग्री है, ठीक है, तो ये दोनों मिला के 90 डिग्री होना चाहिए, ठीक है, ये दोनों मिला के कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो ये समकोण त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग 20 नंबर सवाल क्या लिखा हुआ है, ए बी सी सर्वांगसम PQ आर तब पी आर किसके बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे दो त्रिभुज है, क्या है, दो त्रिभुज, एक है A B C, A B C और एक है PQ आर, ठीक है। एक बार मैं फिर से त्रिभुज क्लियर करवा देता हूँ। हाँ, एक है ए बी सी एक है P Q R, P Q R, ठीक है, ये दो त्रिभुज बराबर है, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो बता रहा है बच्चों, ठीक है, कि ए बी सी और पी क्यू आर जब इस तरीके से रहता है तो इसका मतलब कि ए के कोण के बराबर पी है और बी के बराबर कोण क्यू है और सी के बराबर आर है, ठीक है, ये चीज़ बता रहा है ये, यानी कि कोण ए के बराबर, कोण ए के बराबर कोण पी है, ठीक है, और कोण बी के बराबर कोण क्यू है, बी के बराबर कोण क्यू है और सी के बराबर आर है, कोण सी के बराबर आर है, ठीक है, कोण का आर। अब देखो इस चीज़ का मतलब समझना कि जब भी कोण बराबर हो तो उसकी सम्मुख जो भुजा होती है वो भी बराबर होती है। तो देखिए यहाँ पे कोण ए का बात कर रहा है तो कोण ए के सम्मुख भुजा कौन सा है, बी सी है, बी सी है ना, तो यहाँ लिख देंगे बी सी, और ए के बराबर पी है तो इसके बराबर पी है तो पी के सामने वाली भुजा क्या है, क्यू आर, तो क्यू आर भी बराबर हो जाएगा, यानी कि बी सी और क्यू आर भी बराबर हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब दूसरा देखो बी और क्यू वाला को देखो, हाँ कौन बी का बात कर रहा है, बी और क्यू बराबर है तो बी और क्यू बराबर है, ठीक है, तो बी का सामने वाली बी के सामने वाली भुजा कौन है, ए सी है, तो ए सी हो जाएगा, और क्यू के सामने वाली भुजा कौन है, पी आर, तो पी आर बराबर हो जाएगा, ठीक है, पी आर, ठीक है, ए सी के बराबर क्या हो गया हमारे पास, पी आर हो गया, ठीक है। अब देखो सी और आर के बराबर वो बोल रहा है, सी भी बराबर है किसका, आर का, सी बराबर है आर का, ठीक है, तो सी का सम्मुख भुजा कौन सा हो जाएगा, ए बी, और आर का सम्मुख भुजा कौन सा हो जाएगा, पी क्यू, ठीक है, पी क्यू। अब हमारे पास क्वेश्चन क्या बोल रहा था, पी आर बराबर है, तो पी आर किसके बराबर नजर आ रहा है आपको, तो पी आर जो बराबर नजर आ रहा है ए सी के बराबर नजर आ रहा है, ठीक है, तो ए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देख लो कहाँ पे ऑप्शन, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों इतना, ठीक है, ए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। अगला सवाल क्या है हमारे पास, देखिए एक सम चतुर्भुज, एक चतुर्भुज के तीन कोण दिया हुआ है, सौ, नब, अंठानवे और बानवे, इसका चौथा कोण क्या होगा। तो चतुर्भुज का चारों कोण का मान कितना होता है बच्चों, तीन सौ साठ होता है। कितना होता है, तीन सौ साठ। तो तीन कोण का मान दिया हुआ है, सौ दिया हुआ है और अंठानवे दिया हुआ है और बानवे दिया हुआ है, ठीक है। तो इस कोण का मान पूछ रहा है, तो कैसे निकालेंगे हम लोग, लिखेंगे सौ प्लस अंठानवे प्लस बानवे और चौथा कोण को हम लोग एक्स मान लेंगे, क्या मान लेंगे, एक्स, और सभी मिला के कितना होना चाहिए, तीन सौ साठ। क्योंकि आपको पता है कि चतुर्भुज का चारों कोण का मान कितना होता है, तीन सौ साठ होता है। अब सबको जोड़ दो इधर, इधर जब जोड़ देंगे हमारे पास तो कितना हो जाएगा, सौ और एक सौ अंठानवे और बानवे, तो आठ दो दस का जीरो, हाथ बचा एक, नौ नौ अठारह, अठारह और एक उन्नीस का नौ, हाथ बचा एक दो, दो सौ नब्बे हो जाएगा और प्लस एक्स हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ हो जाएगा, ठीक है।
अब इधर क्या करेंगे हम लोग, एक्स यहाँ लिख देंगे, 360 में से हम इधर माइनस कर देंगे 290 को, ठीक है, चूँकि प्लस में इधर आके माइनस में हो जाएगा, तो 360 में सब तो 290 घटाएंगे तो कितना प्राप्त होगा हमारे पास, 70 प्राप्त होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि चौथा कोण का मान कितना होगा, 70 डिग्री होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग 22 नंबर सवाल को। क्या लिखा है, समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस में पी और क्यू का 4 गुना है तो क्यू की मान कितना होगा, ठीक है। पी जो है क्यू का क्या है, 4 गुना है। तो बहुत ही आसान है बच्चों, ठीक है, कैसे बनाना है चलो इसको हम थोड़ा सा क्लियर आपको बताते हैं, ठीक है। पी क्यू का 4 गुना है, है ना। जो जैसे समांतर चतुर्भुज होता कैसा है, समांतर चतुर्भुज ऐसा होता है जिसकी आमने सामने भुजा क्या हो, समांतर हो, यानी कि इसकी समांतर ये है, इसका समांतर ये, ठीक है। तो मान लो ना पी क्यू आर एस से हम सबका नाम दे देते हैं, इसका नाम देते हैं पी क्यू आर एस, ठीक है, दे दिए हम, ठीक है। अब बोल रहा है पी जो है क्यू का 4 गुना है, ठीक है, पी जो है क्यू का 4 गुना है, ठीक है। तो अब हम क्यू को मान लेंगे एक्स, क्या मान लेंगे, क्यू का एक्स मान लेंगे, और पी का कितना हो जाएगा, 4 गुना है, तो पी का मान कितना हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। और आपको पता है कि कोई भी चतुर्भुज का चारों कोण का मान कितना होना चाहिए, तो मान होना चाहिए 360, चारों कोण का मान। अब देखो ये चार, चार एक्स हो गया और ये एक्स हो गया, और समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, तो ये एक्स तो ये भी एक्स और ये चार एक्स तो ये भी चार एक्स हो जाएगा। अब सबको जोड़ के 360 आना चाहिए, तो जोड़ दो, चार एक्स प्लस एक और चार एक्स था यहाँ पे, चार एक्स, यहाँ पे एक्स प्लस एक्स बराबर कितना होगा, 360 होगा, है ना। सभी को मिला के कितना होना चाहिए, 360 होना चाहिए। अब देखो चार एक्स चार एक्स कितना हो जाएगा, आठ एक्स, आठ और एक्स, नौ एक्स और एक दस एक्स, तो कितना हमारे पास प्राप्त हो जाएगा, दस एक्स, दस एक्स बराबर तीन सौ साठ। अब एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ बटा दस, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी कि एक्स का मान हमारे पास प्राप्त हो जाएगा छत्तीस, कितना हो जाएगा, छत्तीस, छत्तीस डिग्री इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। हमारे पास क्यू का मान ही पूछ रहा था शायद इसमें, ठीक है, तो क्यू का मान पूछ रहा था, देख लेते हैं, हाँ क्यू का मान पूछ रहा था, तो क्यू का मान हमारे पास कितना प्राप्त हो गया था हमारे पास, छत्तीस, यानी ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। क्यू का मान पूछ रहा था, ठीक है। पी का पूछता तो क्यू का चार गुना कर देते, छत्तीस को चार से गुना कर देते हैं। चलो आते हैं हम लोग तेईस नंबर सवाल, क्या लिखा हुआ है, एक समान सम चतुर्भुज के विकर्ण 24 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है इसको जानना होगा, ठीक है। सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो सम चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है बच्चों वो होता है आपका एक बटा दो विकर्णों का गुणनफल, यानी कि D one into D two, ठीक है, विकर्णों का गुणनफल D into D one into D two, तो वन बटा टू लिख देंगे। और डी वन हमारे पास कितना दिया हुआ बच्चों, चौबीस दिया हुआ है, और डी टू कितना दिया हुआ है, दस दिया हुआ है, तो काट देंगे, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, और बारह दहे के कितना हो जाएगा, एक सौ बीस डिग्री, डिग्री बोलते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर, क्षेत्रफल ना पूछ रहा है, हाँ तो एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर इसका दूसरा राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलो 120, ठीक है। इसी तरीके से समांतर चतुर्भुज का और भी आ सकता है, सम चतुर्भुज का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग 24 नंबर सवाल में, ठीक है। पढ़ेंगे ध्यान से सुनना। आकृति ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए समांतर चतुर्भुज ये आपका दिया हुआ है, ठीक है। ऊपर में सम चतुर्भुज था ना जी, हाँ सम चतुर्भुज था, ऊपर में समांतर था, ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ सम चतुर्भुज था ये, और यहाँ पे समांतर चतुर्भुज है। तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो कैसे निकलेगा, आराम से बिल्कुल बनेगा। तो समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है आधार गुने ऊंचाई। क्या होता है, आधार गुने ऊंचाई होता है। बहुत ही आसान है। तो आपके पास दोनों दिया हुआ है, ठीक है, आधार भी दिया हुआ है, ऊंचाई भी दिया हुआ है, तो गुना कर दो ना। आधार कितना दिया बच्चों यहाँ पे, अगर ये पाँच है तो ये भी पाँच ही हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच दिया हुआ है, और ऊंचाई कितना दिया हुआ है, ऊंचाई आपका सात दिया हुआ है, तो सात से गुना कर दो, सात पचे पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान था, तो पैंतीस इसका ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर सवाल देखते हैं हम लोग। क्या लिखा हुआ है, यदि यदि ए बी बारह सेंटीमीटर और बी सी सोलह सेंटीमीटर, तो ए बी रेखाखंड बी सी पर लंब है, तो ए बी सी में से होकर जाने वाली त्रिज्या क्या होगी, ठीक है। ए बी दिया हुआ है, बी सी, ए बी बारह और बी सी सोलह दिया हुआ है, ठीक है। चलो इसको बनाते हैं, ठीक है, क्लियर में। चलिए आपका दिया हुआ है यहाँ पे सबसे पहले ए बी, एक ए दिया हुआ है और एक बी दिया हुआ है, तो एक रेखा खींच दो ए और बी, ठीक है, और बी सी भी दिया हुआ है एक तो, तो बी सी यहाँ लिख दो, ठीक है। अब बोल रहा है कि इसके बाद तीनों तीनों जो बिंदु है उस पर एक वृत्त खींचा गया है, तो वृत्त खींच देंगे हम लोग, ठीक है, जो भी होगा थोड़ा बहुत, ठीक है, यहाँ टच करेगा आपका, ठीक है, हाँ, तो वृत्त खींच दिए। और जब हम इसको मिला देंगे ए सी को, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये एक वृत्त का व्यास बन जाएगा, ठीक है। और ए बी का मान बारह दिया हुआ था और बी सी का मान सोलह दिया हुआ था, यहाँ तक का क्लियर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर हम कर्ण को जब निकाल लेते हैं, ठीक है, आप देखिए यहाँ एक त्रिभुज बन गया, समकोण त्रिभुज, और कर्ण को जब हम निकाल लेते हैं इसको, तो हमारे पास व्यास प्राप्त हो जाएगा, और जब व्यास प्राप्त हो जाएगा तो और इसका आधा कर देंगे तो हमारे पास त्रिज्या प्राप्त हो जाएगा, और आपको त्रिज्या पूछ रहा है वृत्त का, सिंपल सी बात है। तो हम क्या करेंगे, इसका ये पाइथागोरस प्रमेय लागू करेंगे, है ना। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, ए सी का स्क्वायर बराबर, ठीक है, ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ए सी का स्क्वायर तो आपके पास दिया हुआ नहीं, तो ए सी का स्क्वायर लिख देंगे। ए बी का स्क्वायर, ए बी दिया हुआ है तो बारह, बारह का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, प्लस बी सी का स्क्वायर तो कितना हो जाएगा, सोलह का स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा ए सी का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर करेंगे तो वन फोर्टी फोर प्लस सोलह का करेंगे तो दो सौ छप्पन, ठीक है। तो ए सी का स्क्वायर हमारे पास दोनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, छः छः चार दस, पाँच चार नौ एक दस, दो एक तीन एक चार, ठीक है। अब ये ए स्क्वायर जो है इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वर्गमूल में हो जाएगा, है ना, अंडर रूट में हो जाएगा, तो अंडर रूट चार सौ, और अंडर रूट चार सौ का वैल्यू जब निकालेंगे तो हमारे पास प्राप्त हो जाएगा बीस, कितना हो जाएगा बीस। अब इसका मतलब क्या हुआ कि ए सी का मान जो हो गया बच्चों ये बीस हो गया, कितना हो गया, बीस हो गया। और हमारे पास वृत्त की त्रिज्या पूछ रहा था, ठीक है। जब वृत्त का व्यास जो आपका ए सी जो दिया हुआ है बी सी, ए सी जो दिया हुआ है आपका बीस, ये आपका क्या है, वृत्त का व्यास है, क्या है, व्यास है। और हमारे पास क्या चाहिए, त्रिज्या चाहिए, है ना, त्रिज्या चाहिए। तो त्रिज्या क्या करते हैं हम लोग, व्यास का जस्ट आधा कर देते हैं, तो बीस बटा दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दस प्राप्त हो जाएगा। मतलब कि वृत्त की त्रिज्या कितना निकल गया, दस निकल गया। इतना स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर आप लोग को और अच्छे से समझा देंगे। ले लिए, चलो। तो इसका जो आपका क्वेश्चन क्या था, हाँ तो इसका आपका पूछ रहा था कि ए बी सी में से होकर जाने वाली वृत्त की त्रिज्या, तो वृत्त की त्रिज्या हम लोग कितना निकाले, दस सेंटीमीटर, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए छब्बीस नंबर सवाल देखते हैं हम लोग क्या लिखा हुआ है। आकृति में यदि ए ओ बी का मान दिया हुआ है, ए ओ बी यानी साठ डिग्री दिया हुआ है, ए सी बी का मान पूछ रहा है, इसका मान। जब भी इस तरीके से सवाल रहे बच्चों तो इसका जस्ट यहाँ वाला आधा हो जाता है, तो साठ का आधा कितना हो जाएगा, तीस, यानी ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। जब भी इस तरीके से रहा बच्चों, ठीक है, इस तरीके से रहा, यहाँ जितना मान दिया हुआ है, अगर मान लो सौ दिया हुआ है तो ऊपर कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, है ना। अगर नीचे सौ दिया हुआ है तो ऊपर कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अच्छा, अगर क्वेश्चन ऊपर दिया हुआ है चालीस तो नीचे कितना हो जाएगा, जस्ट डबल हो जाएगा, अस्सी, ठीक है। तो इस तरीके का सवाल आप लोग का बहुत आसान से बन जाएगा, ठीक है। ये नंबर उठाना लॉलीपॉप है, ठीक है, तो उठा लेना इसका नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में। क्या लिखा हुआ है, ए बी सी में ए बी चार सेंटीमीटर दिया हुआ है और ए साठ डिग्री दिया हुआ है, रचना करना की रचना संभव नहीं है बी सी और ए सी का अंतर, ठीक है। तो एक त्रिभुज है ए बी सी, क्या है, ए बी सी एक त्रिभुज है, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि बी सी और ए सी का अंतर संभव नहीं होना, संभव नहीं है, कौन सा नहीं है, बी सी और ए सी का अंतर जो है कितना नहीं होना चाहिए, थ्री पॉइंट फाइव नहीं होना चाहिए, फोर पॉइंट फाइव नहीं होना चाहिए, थ्री नहीं होना चाहिए, तो टू पॉइंट फाइव नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो तीसरी भुजा है ना बच्चों, जो तीसरी भुजा है, भुजा है ए बी, ठीक है, इससे जो है छोटा होना चाहिए। बड़ा जहाँ हुआ दोनों का अंतर, दो भुजाओं का अंतर अगर तीसरी भुजा से बड़ा हो गया तो वो कभी संभव नहीं होगा, ठीक है। दो भुजाओं का अंतर जो है ये ए बी से जो है छोटा होना चाहिए, तो ये संभव है थ्री पॉइंट फाइव है चार से, ठीक है, थ्री भी संभव है, टू पॉइंट फाइव भी संभव है, लेकिन फोर पॉइंट फाइव ये संभव नहीं है चूँकि ये चार से बड़ा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या लिखा हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है। तो इसको हम लोग हीरोइन का सूत्र से निकालेंगे, हीरोइन का सूत्र, हीरोइन मत बोलो, ठीक है, तो हीरोइन का सूत्र से निकालेंगे। तो हीरोइन का सूत्र का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, इसको हम लोग त्रिभुज का क्षेत्रफल से भी लिखते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हमारे पास क्या होता है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हमारे पास होता है अंडर रूट, क्या होता है, under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है हेरोन का सूत्र। अब बैठाएंगे कैसे वो भी समझना है। पहले हम लोग को एस जो है बार बार नजर आ रहा है, तो एस का वैल्यू निकाल लेंगे। एस का मतलब होता है त्रिभुज का अर्ध परिमाप। क्या होता है, त्रिभुज का अर्ध परिमाप। और इसका फॉर्मूला होता है A plus B plus C बटा टू, ठीक है। तो ए कितना मान दिया बच्चों, पंद्रह बीस पच्चीस, तो लिखेंगे पंद्रह प्लस बीस प्लस पच्चीस बटा दो। सबको जोड़ो तो कितना हो जाएगा, पंद्रह बीस और पच्चीस, तो पंद्रह और पच्चीस हो जाएगा हमारे पास चालीस और बीस साठ, साठ बटा दो यानी कि तीस मान आ जाएगा हमारे पास एस का। अब हम लोग पुट करेंगे, ठीक है। एस का मान कितना आया, तीस आया, ठीक है। फिर एस लिखा हुआ है तो एस का मान तीस और ए का मान कितना दिया हुआ है, ए का मान, तो ए का मान पंद्रह दिया हुआ है, है ना, तो पंद्रह लिख देंगे यहाँ पे। और फिर दिया हुआ है एस का मान तो तीस माइनस बी का मान कितना दिया हुआ है, बीस, तो बीस लिख देंगे, हाँ। और फिर ए का मान कितना, एस का मान कितना दिया हुआ है, तीस, और सी का मान कितना दिया हुआ है, तो सी का मान आपका दिया हुआ पच्चीस, ठीक है, पच्चीस लिख लेंगे। अब यहाँ पे हम लोग घटाएंगे तो तीस का तीस लिख दो बच्चों, और यहाँ पे तीस में से पंद्रह घटा देंगे तो पंद्रह बचेगा, तीस में से बीस घटा देंगे दस बचेगा, तीस में से पच्चीस घटा देंगे तो पाँच बचेगा, ठीक है। और हम लोग अब इसको तोड़ेंगे तो और तोड़ करके दो दो का पेयर बनाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। दो दो का पेयर जब बन जाएगा बच्चों आप लोग का, दो दो का पेयर बन जाएगा, उसके बाद आप लोग को करना है। तो इसको लिख सकते हैं छः गुना पाँच, हाँ छः गुना पाँच लिख सकते हैं बिल्कुल, तीन दस तिया तीस कर दे क्या, हाँ दस तिया तीस कर दो, छः गुना पाँच मत करो क्योंकि दस यहाँ पे है ना, दस मैच कर जाएगा। दस गुना तीन कर देते हैं, पंद्रह को कर देते हैं पाँच गुना तीन कर देते हैं, और फिर दस को और दस ही रहने दो क्योंकि दस में मैच कर जाएगा, और पाँच को पाँच रहने दो। अब देखो दो दो का यहाँ पे मैच कौन कौन सा हो रहा है। सबसे पहले दस और दस मैच कर रहा है तो एक दस बाहर निकल गया आपका, ठीक है। पाँच और पाँच मैच कर रहे हैं तो पाँच बाहर निकल गया, तीन और तीन पेयर बन रहा है तो तीन एक बाहर निकल गया। तो आप सबको गुना कर दो, आंसर आ जाएगा। तो दस पचे पचास तिया डेढ़ सौ, यानी कि डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर, स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो क्लियर है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। उनतीस नंबर सवाल क्या लिखा हुआ है, एक्स अक्ष का समीकरण के रूप होगा। तो एक्स अक्ष के समीकरण का रूप जो होगा बच्चों, जब भी एक्स अक्ष का बात करें तो y को जीरो कर देना आपको, क्या करना y को जीरो, तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। और जब y अक्ष का समीकरण पूछेगा तो x को जीरो करना, ठीक है। चलो तीस नंबर सवाल देखो क्या लिखा हुआ है, बेलन की त्रिज्या आर और ऊंचाई एच है तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है। डायरेक्ट फार्मूला पूछा बच्चों, ठीक है, फार्मूला आप लोग एग्जाम में रट के जाना, ठीक है, याद करके जाना पूरा अच्छा से। तो बेलन का त्रिज्या दिया हुआ है और ऊंचाई एच दिया हुआ है, तो इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है two pi R H plus R, option number four इसका राइट हो जाएगा।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक शंकु की त्रिज्या दिया हुआ है और तिर्यक ऊंचाई दिया हुआ है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा? तो बेलन का जो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है ना बच्चों, वो होता है आपका pi R L plus R, ठीक है, L plus R, L plus R ये होता है। अब देखो यहाँ पे त्रिज्या दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है त्रिज्या, आर बटा टू, तो यहाँ लिख देंगे आर बटा टू, ठीक है, आर के जगह में आर बटा टू लिख देंगे। एल, एल कितना दिया हुआ है टू एल, तो टू एल लिख देंगे। आर के जगह हम कितना लिखेंगे, आर का मान दिया हुआ है आर बटा टू, तो आर बटा टू लिख देंगे, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो पाई का पाई रहने दो, आर बटा टू को आर बटा टू रहने दो, यहाँ पे इसके नीचे वन देंगे और एलसीएम लेंगे तो दो हो जाएगा। एक को कितना बार पढ़ेंगे दो आएगा, दो को बार, और दो को टू एल से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर एल प्लस यहाँ पे दो को कितना बार पढ़ेंगे एक बार, और एक को आर से करेंगे तो आर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे पाई का पाई रहने दो, यहाँ पे आर बटा टू रहने दो, ठीक है। अब यहाँ पे अंदर वाला काम करते हैं, तो अंदर में कुछ तो है ही नहीं, ठीक है, अंदर में कुछ है नहीं, तो इसको एक काम करो ना, ये आर बटा आर जो है आर रहने दो बाहर, टू को अंदर कर दो, तो टू को जब अंदर करेंगे तो दो दूनी कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तो फोर एल प्लस आर और यहाँ दो दूनी कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ तो ऑप्शन इतना तो कहीं नहीं है, नहीं है, तो पाई आर लिख देंगे और इसको इससे डिवाइड कर देंगे, फोर एल को फोर से डिवाइड करेंगे और फोर आर को फोर से डिवाइड करेंगे, तो फोर एल को फोर से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास एल प्राप्त होगा, चूंकि फोर और फोर कैंसिल हो जाएगा, और आर को फोर से डिवाइड करेंगे तो नहीं कुछ होगा, तो यहाँ पे आर बटा फोर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो कहाँ पे ऑप्शन ये, ठीक है, नोट कर लो इतना पहले, अभी इसका ऑप्शन हम दिखाते कहाँ पर है, एल प्लस आर बटा फोर है ना, तो देखिए हाँ यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू में है, तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा, pi R L plus R बटा फोर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, बत्तीस नंबर में क्या लिखा हुआ है, एक बेलन की त्रिज्या दिया हुआ है बीस सेंटीमीटर और ऊंचाई सात मीटर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन तो मीटर और सेंटीमीटर में है ना, तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न नहीं होना है, ठीक है। आप इसको सेंटीमीटर में पहले चेंज कर लो, ठीक है। उसके बाद दिया हुआ आयतन निकालना है, तो बेलन का जो आयतन होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब इसमें पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। तो पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान कितना हो जाएगा बीस सेंटीमीटर और इंटू बीस, ठीक है। और एच का मान जो है आपका मीटर में दिया हुआ है, इसको सेंटीमीटर में कर लो, ठीक है। तो सात मीटर को हम लोग अगर सेंटीमीटर में करेंगे तो सौ से इंटू कर देंगे तो कितना हो जाएगा सात सौ सेंटीमीटर, ठीक है। हाँ अब देखो इसको काटेंगे, सात को सौ, सात सौ से काटेंगे तो सौ बार में चला जाएगा, ठीक है। अब सबको गुना कर दो तो कितना हो जाएगा बाईस दूनी चवालीस, चवालीस दूनी अट्ठासी हो जाएगा, और कितना जीरो होगा एक दो तीन चार, चार ठो जीरो लगा दो, ठीक है। अब देख लो आठ लाख अस्सी हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर कहाँ पे आंसर देख लो, आठ लाख अस्सी हज़ार, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, क्या लिखा हुआ है, दस दस मीटर पाँच विमाओं वाले एक विमाओं वाले एक कमरे में रखे जा सकने वाले सबसे लंबे डंडे की लंबाई, ठीक है। तो अगर मान लो कि एक कमरा घनाभ आकार का है, ठीक है, इस तरीके से आपका कमरा रहता है, और जब अब अधिकतम से अधिकतम जो रड रखना है, लोहा रखना है आपको, ठीक है, डंडा रखना है, तो आप कैसे रखेंगे, कोना कोना रखेंगे, कोना कोना रखेंगे। अगर सीधा सीधा रखेंगे तो कम लेगा, ठीक है, बड़ा है तो आप कोना कोना रखेंगे। तो ये क्या कहलाता है आपका, विकर्ण कहलाता है। तो हम लोग सबसे पहले घनाभ का विकर्ण से हम लोग इसका फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो घनाभ का जो विकर्ण होता है, ठीक है, विकर्ण, घनाभ का विकर्ण की लंबाई जब निकालने का फार्मूला होता है वो होता है under root L square plus B square plus H square, ठीक है। चलो अब इसमें पुट करते हैं, एल का मान कितना दिया हुआ है दस, दस का स्क्वायर कर देंगे, बी का मान कितना दिया हुआ है दस, तो दस का स्क्वायर कर देंगे, एच का मान कितना दिया पाँच, तो पाँच का स्क्वायर कर देंगे। चलो दस का स्क्वायर करेंगे सौ, और दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ, और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस, ठीक है। अब सबको जोड़ दो तो दो सौ पच्चीस कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस का जब वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा पंद्रह, चूँकि पंद्रह को पंद्रह से गुना करते हैं तो हमारे पास दो सौ पच्चीस प्राप्त होता है, ठीक है। तो इसका पंद्रह हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा पंद्रह मीटर, ठीक है। चलो अगला सवाल देखते हैं हम लोग। इसमें आपको क्या बताना है, सात आठ नौ छः आठ नौ नौ सात आठ आठ में आंकड़ों का आठ का बारंबारता कितना है, तो आठ के ठो है, एक दो तीन चार, तो इसका आंसर चार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट हो जाएगा, चार नंबर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। वर्ग अंतराल दस और पंद्रह है, उच्च सीमा क्या होगा, तो एक होता है उच्च सीमा, एक नीच सीमा, ठीक है। उच्च सीमा जो इधर वाला होता है, ठीक है, जैसे कि ये नीच सीमा हो गया और इधर वाला आपका है जो उच्च सीमा हो गया, ठीक है। तो उच्च सीमा पूछ रहा है तो उच्च सीमा कितना है पंद्रह, ठीक है। नीच सीमा कितना है वो आपको कमेंट करके बताना है, निचली सीमा जिसको बोलते हैं हम लोग। क्या लिखा, प्रथम तीन सम संख्याओं का माध्य ज्ञात करें। तो माध्य ज्ञात करने के लिए आपको फॉर्मूला भी बताए थे बच्चों, ठीक है। क्या बताए थे कि जो भी संख्या दिया रहेगा उसको सबको योग करना और जितनी संख्या दिया रहेगा उतना से डिवाइड करना। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोला, प्रथम सम तीन सम संख्या, ठीक है। तो स्टार्टिंग से आप तीन सम संख्या लिखो, तो कहाँ से स्टार्ट होता है सम संख्या, दो चार छः, तीन ठो लिख दिए, ठीक है। अगर चार ठो बोलता तो आठ तक जाता, ठीक है, तीन ठो बोला तो तीन तक, दो चार छः गया, ठीक है। अब इसका बोल रहा है माध्य निकालना है, तो माध्य निकालने के लिए सभी संख्याओं को योग करेंगे, दो प्लस चार प्लस छः, और जितना संख्या उतना डिवाइड करेंगे। किस के संख्या एक दो तीन, तीन ठो, तो तीन से डिवाइड कर दो। तो अब करो दो चार छः, छः छः बारह, बारह को तीन से डिवाइड करें तो कितना हो जाएगा चार तिया बारह, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, चार कहाँ है, ऑप्शन नंबर थ्री में, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल में, सैंतीस नंबर में, ठीक है। आंकड़े दो तीन चार तीन पाँच तीन एक दो का बहुलक कितना होगा। तो बहुलक उसको बोलते हैं बच्चों जो ज़्यादा बार रिपीट किया हुआ है। तो कौन ज़्यादा बार रिपीट किया है, देखो तीन जो है ज़्यादा बार रिपीट किया हुआ है, एक दो तीन चार, चार बार हुआ है, बाकी वो कोई भी संख्या नहीं कि चार बार रिपीट ही हुआ हुआ है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो तीन रिपीट हुआ है तो option number three, three right answer हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला सवाल देखते हैं हम लोग अड़तालीस अड़तीस नंबर, ठीक है। देखिए किस कितना आसान सवाल पूछा था बच्चों आप लोगों का 2020 में, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, ठीक है।
प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा, कभी कभी क्वेश्चन इधर उधर कर देता है, ठीक है, एग्जाम में। हाँ, क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती? तो बच्चों कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो एक बटा दो हो सकता है, एक बटा चार हो सकता है, एक भी हो सकता है, माइनस एक बटा दो नहीं हो सकता है। क्योंकि आपको पता है बच्चों की प्रायिकता जो है कभी माइनस में नहीं होता है, ऋणात्मक में कभी नहीं होता है, ज़िंदगी में भी नहीं होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक असंभव घटना की प्रायिकता, तो असंभव घटना की प्रायिकता जीरो होता है बच्चों, आप लोग को पहले भी रटवा दिए ये चीज़, ठीक है। और निश्चित घटना, निश्चित घटना कितना होता है, निश्चित घटना बताना है आपको, निश्चित घटना की प्रायिकता वो आपको कमेंट करके बताना है। चालीस नंबर का सवाल देखते हैं हम लोग, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, एक सिक्के सौ बार उछालने पर पचपन बार प्राप्त होता है, पट जो है पचपन प्राप्त होता है, पट की प्रायिकता कितना होगा? तो पट की प्रायिकता क्या हो जाएगा, कितना बार प्राप्त हुआ, पचपन बार, और टोटल कितना बार कोशिश किया गया, ट्राई किया गया, तो एक हज़ार बार। एक हज़ार से इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा एक हज़ार, नहीं सौ बार है ना जी, वही तो हम भी सोच रहे हैं, एक हज़ार है नहीं, ऑप्शन भी नज़र नहीं आ रहा है, तो सौ है। तो अब इससे जब डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव, कितना आ जाएगा, zero point five five, option number one इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था बच्चों आप लोग का चालीस क्वेश्चन, ठीक है, दो हज़ार बीस में पूछा गया, ठीक है। मुझे आशा है कि सारा क्वेश्चन आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। अगर चालीस क्वेश्चन बताएं तो उसमें से पैंतीस प्लस तो क्वेश्चन जरूर समझ जाएंगे आप लोग, ठीक है। और जो नहीं समझे तो कोई बात नहीं, ठीक है, एक बार रिपीट करके कोई देख लेना, ठीक है। और अपने Math को अच्छा अगर बनाना है, Math Science Social Science सारा अपना एग्जाम को बेहतर बनाना है बच्चों, ठीक है, तो आप लोग दो हज़ार उन्नीस से लेके मैंने क्या करवाया हूँ, मॉडल पेपर सेट करवा दिया हूँ, ठीक है, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार बाईस तक का मॉडल पेपर पूरा कंप्लीट करवा दिए हैं, ठीक है। और हाल फिलहाल में दो हज़ार तेईस का जो मॉडल पेपर जारी हुआ, रिलीज किया गया, उसको भी हमने करवा दिया। मतलब कि दो हज़ार उन्नीस से तेईस तक पाँच साल का मॉडल पेपर हमने चैनल पे अपलोड कर रखा है, आप उसे ज़रूर देखें, ठीक है। और नहीं मिलता है तो आप हमें मैसेज करें, मिल जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर जो है बच्चों आप लोग का दो हज़ार बाईस का करवा दिए हैं, दो हज़ार बीस का भी करवा दिए हैं, दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन हुआ नहीं था, ठीक है, एग्जाम नहीं हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर एग्जाम में तैयारी करते हो तो आपका जो है एग्ज़ाम बढ़िया जाएगा, ठीक है, बढ़िया से बढ़िया जाएगा, क्योंकि आपको हर क्वेश्चन का नॉलेज हो जाएगा, है ना। तो इसी तरीके से आप तैयारी करो, Math Science Social Science Hindi सारा सब्जेक्ट का आप लोग को चैनल पे मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं या प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप प्लेलिस्ट के माध्यम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। कोई भी दिक्कत होता है हमारे इंस्टाग्राम लिंक पे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, सारा आप जाकर वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं बच्चों, ठीक है, हमसे जुड़ सकते हैं। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल पे अगर नए होंगे बच्चों तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है, सपोर्ट करो थोड़ा सा, ठीक है। सपोर्ट करोगे तब तो मैं आपको सपोर्ट करूँगा बच्चों, ठीक है, पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो आप थोड़ा मेरे मेरा सपोर्ट करो थोड़ा, ठीक है, पूरा शेयर कर दो बच्चों लोग को, ठीक है, अपने रिलेटिव्स अपने फ्रेंड्स को सबको शेयर कर दो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।